नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। किसानों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, 9 करोड़ से अधिक किसानों के बैंक खाते में pm kisan sammannidhi yojana की सोलहवीं किस्त के दो दो हजार रुपये बैंक खातों में किसानों के ये धनराशि ट्रांसफर कर दी गई है। इसका हम आपको एक प्रूफ भी दिखाने वाले हैं। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की केंद्र सरकार द्वारा 9 करोड़ से अधिक किसानों के बैंक खाते में इक्कीस हजार करोड़, जी हाँ, इक्कीस हजार करोड़ की धनराशि किसानों के बैंक खाते में ट्रांसफर कर दी गई है। यानी कि जो सिक्सटीन इंस्टॉलमेंट है, सोलहवीं किस्त है, सोलहवीं किस्त के दो दो हजार रुपये नौ करोड़ से अधिक किसानों के बैंक खाते में ये किस्त का पैसा ट्रांसफर कर दिया है। 28 फरवरी, जी हाँ, 28 फरवरी 2024 के तारीख में ये पैसा किसानों के बैंक खाते में ट्रांसफर कर दिया गया है। इसका हम आपको एक प्रूफ भी दिखाने वाले हैं। जी हाँ, आप ध्यान से देखिएगा और इसको समझिएगा। देखिए साथियों, यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं पेमेंट डिटेल, यानी कि जो भुगतान स्थिति है वह इसमें बताई गई है। सबसे पहले जो किसान का एप्लीकेशन, एप्लीकेशन नंबर या आप इसको रजिस्ट्रेशन नंबर भी बोल सकते हैं, यहाँ पर होता है। यहाँ पर किसान का नाम होता है, यहाँ पर किसान का beneficiary code, agency code, scheme code. देखिए pm kisan sammannidhi yojana का ये एक स्कीम कोड है। पर्पस इसमें देखिए लिखा हुआ है इनकम सपोर्ट फर्स्ट इंस्टॉलमेंट, यानी कि इन किसान को, ये नए किसान है और इनको पहली किस्त मिल चुकी है। वैसे तो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत अब तक की जो लास्ट इंस्टॉलमेंट थी वह सोलहवीं किस्त के दो हज़ार रुपये थी। जिन किसानों ने पहले से ही किस्त प्राप्त करते आ रहे हैं सभी को किस्त मिल चुकी है, तो उनको सोलहवीं किस्त यहाँ पर अपडेट लिखी मिलेगी। लेकिन जो नए किसान है उन्हें फर्स्ट टाइम किस्त प्राप्त हुई है इस योजना की, तो उनको पहली किस्त यहाँ पर लिखी मिल जाएगी। आधार बे यानी कि आधार बेस्ड पेमेंट किया जा रहा है डीबीटी के माध्यम से, इसलिए आपको बोला जाता है कि आप अपना बैंक खाता आधार सीडिंग कराइए, एनपीसीआई मैपिंग कराइएगा। जिसने नहीं कराया उनके बैंक खाते में ये किस्त दो दो हज़ार रुपये की नहीं पहुंच पाई है।
अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आधार बेस्ड पेमेंट किया जाता है तो इसमें अकाउंट नंबर की आवश्यकता नहीं होती, आईएफएससी कोड की आवश्यकता नहीं होती। अब यहाँ पर दो हज़ार रुपये देखिए रिक्वेस्ट की गई थी 20 फरवरी 2024 के दिन। वैलिडेशन स्टेटस है 20 फरवरी 2024। अप्रूव्ड स्टेटस कब हुआ है देखिए, अप्रूव्ड अप्रूव्ड बाय एजेंसी 20 फरवरी 2024 को ही अप्रूव्ड हो गया था। सैंक्शन स्टेटस में देखिए लिखा हुआ है सैंक्शन क्लोज्ड 23 फरवरी 2024, समय भी यहाँ पर दिया गया है। फाइल स्टेटस रिसीव्ड, यहाँ पर ये सभी चीज़ें आप इसको देख सकते हैं। और दो हज़ार रुपये की जो किस्त है इन किसानों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर दी गई है। देखिए यदि आप यहाँ पर देखेंगे आपको लिखा मिलेगा क्रेडिट स्टेटस में आपको पेमेंट पेंडिंग एट बैंक, ये यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा 28 फरवरी 2024 को 9 करोड़ से अधिक किसानों के बैंक खाते में सोलहवीं किस्त के दो दो हज़ार रुपये ट्रांसफ़र कर दिए गए हैं। यहाँ पर इतना आपको मालूम है, लेकिन जब आपने पीएफएमएस के माध्यम से इस प्रकार से अपना पेमेंट डिटेल देखा तो यहाँ पर आपको लास्ट में लिखा मिला क्रेडिट बैंक स्टेटस में पेमेंट यानी कि पेमेंट पेंडिंग एट बैंक, ये आपको लिखा मिला। तो देखिए हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आपके बैंक खाते में दो हज़ार रुपये किस्त पहुंच चुकी है। दो दो हज़ार रुपये किस्त जो आपको मिलने वाली थी वह आपको मिल चुकी है, आपके बैंक खाते में क्रेडिट हो चुकी है। लेकिन जो ये पीएफएमएस का आप सोच रहे होंगे इस पर पेंडिंग दिखा रहा है, हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस पोर्टल पर अपडेट होने में थोड़ा समय लगेगा, एक दिन का समय, तीन दिन का समय, चार दिन का समय। जैसे ही यहाँ पर अपडेट हो जाएगा तो फिर आप यहाँ पर देखेंगे आपको लिखा मिलेगा तारीख के साथ कि दो हज़ार रुपये किस तारीख में ट्रांसफर हुए हैं, है ना। तो यहाँ पर देखिए इस पोर्टल पर अपडेट होने में समय लगता है, तो इसको आपको इग्नोर करना है कुछ दिन के लिए। आपके बैंक खाते में दो हज़ार रुपये पहुँच चुके हैं, आप अपनी पासबुक को अपडेट कराकर एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा। जिसके बैंक खाते में देखिए दो हज़ार रुपये किस्त ट्रांसफ़र नहीं हो पाई है तो वहाँ पर कहीं ना कहीं उनके आ, आवेदन फार्म में गलतियाँ हैं, लैंड सीडिंग का कार्य कंप्लीट ना हो, ई के वाई सी कंप्लीट ना हो, या फिर आपका यहाँ पर आधार सीडिंग कंप्लीट ना हो, तो ऐसी स्थिति में उनके बैंक खाते में दो हज़ार रुपये किस्त ट्रांसफ़र नहीं हो पाई है। बाकी नौ करोड़ से अधिक किसानों को इस योजना का लाभ मिल चुका है। सोलहवीं किस्त के दो हज़ार रुपये बैंक खातों में ट्रांसफ़र कर दिए गए हैं। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।